शहर की ताजा खबरे देखने के लिए इन्वी से न्यूज को यूटूब पर लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकान दबाना ना भूले शहर में एक और जहां रुक्षारोपन किया जा रहा है तो वहीं दूसरी और कुछ ऐसे पेड़ पौदों की चोरी भी की जारी है जी हाँ सदरस्ती दो चवकिदारों ने चंदन के पेड़ की चोरी की जिसके चलते सदर पुरिस्ते उन्हें गिरपतार किया कहते हैं कि जब पेड़ बड़े हो जाते हैं तो च्छाओं देते हैं और इसी च्छाओं के नीचे कई लोग आराम भी फरमाते रहते हैं पेड लगाना ये काफी अच्छी बात है क्योंकि पेड लगाने से बड़ी मात्रा में प्रदूशन कम होता है और साथी साथ निसर्ग का बैलन्स भी बना हुआ रहता है लेकिन अफसोस के आयदीन ऐसे शरारती तत्व है जो ऐसे पेड़ों को काट कर अपने घर में लेके जा काट कर उसे पचास जार में बेज दिया गस के दवरान ये बात पुलिस को पता चली पुलिस ने उन्हें गिरपतार किया और उनके उपर में भारतिय दंडविदान के 399 के तयत मामला दर्चर आगे की जांच सदर पुलिस कर रही है त्रीवी स्क्रीन पर ये दोनों वही आरोपी है जिने पुलिस ने चंदन का पेड़ काटने से चंदन की जड़े काट कर उसे बेशने का आरोप इन पर लगा हुआ है सदर पुलिस थाने से कैमेरा परसन विर जड़े चंदन नग पूर।